दोस्तो अगर आप आज की तारिक में इंडियन मार्केट में एक किफायती और भरोसे मन्त बाइक की तलाश में हैं जो कि आप फैमिली राइडिंग के लिए और एव्रिडे राइडिंग के लिए यूज कर सकते हैं तो हॉन्डा सीडी 110 ड्रीम आप लोग के लिए एक बहुत बड़िया सा ओप्शन हो सकता है दोस्तो यह जो आप कलर देख रहे हैं यह ब्लैक ब्लू ड्वल टोन कलर शेड में है और इस कलर विडियेंट का ही मैं आप लोग को अज रिव्यू करके दिखाऊंगा नमस्कार दोस्तो आप देख रहे देख बेंगॉल राइडर दबा के हमारे सारे लेटेस्ट अपडेट से सबसे पहले बन रही है तो दोस्तो हॉन्डा सीटी हंडरेड़न टेन ड्रीम का लगभग 13 से 14,000 रुपे इंक्रीज हो चुका है ऐस कंपेर टू बीएस फोर मॉडल और यह बीएस सिक्स मॉडल पे आपको बहुत सारी चीज़े यहाँ पे देखने को मिल जाएगा जो कि मैं पिछले मेरे जो CD110 के BS6 के रिवीव वीडियो से उसमें मैं अल्रेडी बता चुका हूँ सबसे पहले एक शोरूम प्राइस आपको बता दू कि यह जो आप स्टेंडर्ड मॉडल देख रहे हैं इसका लगभग 64,500 के आसपस एक शोरूम प्राइस से आज की तारिक में एक्जक्ट ऑन्रूड प्राइस जानने के लिए आप ज़रूरूरूम के दिये हुए नंबर प मिल जाएगा सबसे पहले दोस्तों अगर हम इंजीन की बात कर लेते हैं तो अभी भी वही इंजीन यहापे रिटेन किया गया है लेकिन अभी इसको प्रोग्राम फ्यूल इंजेक्शन दिया गया है और इसमें BS6 कंप्लाइंस दे दिया गया है सालिन स्टार्ट मेकानिजम आपको मिल जागा यानि कि gear mesh का कोई भी noise नहीं मिलेगा और starter motor की जाएगा आपको magnetic coil spring मिल जागा यानि कि enhanced smart power technology इंजीन अभी भी single cylinder air cooled 109.516 का इंजीन है जहाँ पे आपको power और torque दोनों ही पहले से ज़ादा मिलेगा यानि कि power अब 0.3 bhp बढ़कर 8.6 bhp हो चुका है at 7500 rpm औ अब इसमें एक नया diamond frame का use होता है और self और kickstart दोनों ही दिया गया है और exhaust pipe पर आप देख पाएंगे black color का एक extra calatic converter का यहाँ पे अब देख पाएंगे कि एक जगा बना हुआ है यह canister बना हुआ है जिसे कि आपको साफ पता चल जागा कि गारी BS6 है और इसमें आपको kickstart मिल जाएगा जो की बहुत ही अच्छी बात है commuter bike को देखते हुए और दोस्तों यह जो आप engine देख रहे हैं यही engine आपको levo में मिल जाएगा और levo 110 इसमें बहुत ही premium bike है और यह आपको entry level bike मिल जाएगा HET BS6 की badging ESP की badging भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा इसके बात दोस्तों अगर हम fuel tank को देख लेते हैं तो fuel tank का capacity पहले से increase हुआ है 9.1 liters का आपको petrol tank capacity मिल जाएगा front में headlamp को देखें दोस्तों तो headlamp flickering का problem अभी permanently जा चुका है अभी इसमें आपको DC headlamp setup मिल जाएगा जो कि आभी भी halogen unit है और मुझे ऐसा लगता है कि headlamp unit जो है और भी थोड़ा सा stylish हो सकता था normally इसमें 35 by 35 watt का halogen bulb आता है जो कि city के हिसाब से दो decent है लेकिन long rides में आपको थोड़ा सा problem आ सकता है clear lens turn indicators आपको मिल जाएगा semi flexible kind का और पीछे आपको जो back lamp मिले गई ये normal bulb type का यानि कोई भी LED वगर आपको इसके अंदर नहीं मिलता है और पीछे आपको एक बड़ा सा carrier मिल जाएगा steel का जिसमें कि आप काफी ज्यादा सामान भी मांट करकर लेके जा सकते और ये पीछे की जो carrier इसके design भी पहले से अभी change हुआ है side से look देख लीजे दोस्तों आपको इसमें blue color के stripes मिल जाएगा black color के उपर यानि कि dual tone color shade दिया गया है handlebar और switch gear quality आप पहले से improve हुआ ह headlamp switch और past light switch को integrate किया गया है और अभी इसमें आपको engine kill switch मिल जाएगा which is integrated with the self start switch और इसमें आपको commuter kind of handlebar मिल जाएगा ताकि आप upright position में बैट करके गाड़ी को चला सके 110cc में engine kill switch का होना बहुत ही अच्छी बात है इसके बाद meter console को देख लेते हैं तो बहुत ही एक basic analog सा unit है मेरे ख्याल से यह थोड़ा सा और भी जादा stylish हो सकता था analog में ही थोड़ा सा और stylish हो सकता था इसमें आपको normally speedometer, fuel gauge और odometer मिल जाता है सारे telltale lights के साथ टैंक को देखे दोस्तों तो बिल्कुल ही sleek यहां पर एक tank दिया गया है, Honda के एक sticker आपको मिल जाएगा, graphics वगड़ा मिल जाएगा, metal का tank है और इसके उपर chrome में आपको tank lid यानि कि petrol tank cover इसके अंदर देखने को मिल जाता है engine जो है दोस्तों यह silver और black finish दोनों में ही दिया गया है, पहले से जादा long और spacious seat आपको मिलेगा और seat height 790 mm है जो कि लगबग सारे Indian riders जो है इनके average height के लिए काफी खीक ठाक है ground clearance पहले से कम हो चुका है, यानि कि आपको 162 mm का ground clearance मिलेगा seat बहुत ज़्यादा spacious और comfortable है, पीछे जो grab handle दिया यानि कि carrier आता है, वो काफी ज़्यादा सामान आप इसमें mount कर सकते है पीछे आपको carbon fiber की finishing tail lamp cowl पर देखने को मिल जाएगा दोस्तों यहाँ पर हम mileage की बात कर लेते तो पहले से अब mileage increase हो चुका है 70 के आसपास आपको easily यहाँ पर mileage मिल जाएगा, 70 to 75 का mileage आप यहाँ पर उम्मीद रखके चल सकते है CD110 का dream का जो logo है वो आपको side panel पर देखने को मिल जाता है इसी के साथ साथ दोस्तों आपको इसमें पीछे का जो tire है यह low friction resistance वाला HED tire मिलेगा ऐसा Honda का दाबा है और जैसे की मैंने आपको बता दोस्तों engine में अब पहले के मुकाबले क्योंकि यहाँ फ्यूल injection आ चुका है तो mileage better मिलेगा और performance भी पहले से थोड़ा सा increase हुआ है इसे आपको twin hydraulic non adjustable shock observer मिल जागा भी अगर adjustable होता तो मेरे ख्याल से बहुत ही अच्छा होता एक downside है कि पीछे के जो shocker से यह adjustable नहीं है यह adjustable होना चाहिए था मुझे ऐसा लगता है इसके बाद tires को देखें दोस्तों तो दोनों ही तरफ आपको 18 inches के tubeless type tires मिलते है 80 by 100 size का अब skinny tires इसलिए दिया गया है क्योंकि गारी entry level category का है और यह ज़्यादा तर focus किया गया है यहाँ पर mileage के उपर और normal city riding के उपर local riding के उपर तो इसलिए आपको tires यहाँ पर skinny ही मिलेगा disc brake का कोई option नहीं है मेरे ख्याल से होना चाहिए था दोनों ही तरफ आपको 130 mm के drum brakes मिलेंगे with combi brake system and equalizer अब equalizer better braking balance में आपको मदद करेगा और सिर्फ आपको Honda की गारियों में ही देखने को मिलेगा mudguard के उपर आपको carbon fiber finishing मिलेगा और tires की tread pattern को देखे तो city focused यहाँ पे tread pattern दिया गया है street focused tread pattern दिया गया है disc brake का यहाँ पे ऐसा मुझे लगता है कि as an option यहाँ पे at least होना चाहिए था अब पीछे की जो tire देखे दोस्तों जैसकि मैंने आपको बता है HET low friction resistance tire यहाँ पे दिया गया है और brakes मेरे ख्याल से ठीक ठाक है इस तरह के गारियों में normal drum brakes लग जाते लेकिन एक disc brake का होना आज की तारीक में काफी जादा जरूरी है at least as an option यहाँ पे आपको exhaust के उपर chrome की muffler भी देखने को मिल जाता है इसके बाद दोस्तों अगर हम overall bike को देखे तो इसकी maintenance बहुत ही कम है normally यहाँ पे आप petrol भड़िये चलाईए और normally time to time service करवाएंगे तो गारी काफी ठीक ठाक सा रहेगा और Honda की गारी है तो इसलिए आपको spare parts या फिर after sales maintenance के बारे में भी कोई जादा फिकर लेने की जरूरत नहीं है कोई भी mechanic इस तरह के गारियों को service कर सकते है और इसके parts भी आपको easily market के अंदर मिल जाएगा और resale value भी काफी अच्छा मिलेगा curve weight 112 kg का है और यहाँ पे top speed लगबख 85 से लेकर आपको 90 तक का मिल जाएगा तो दोस्तों यह जो color ही यह double tone shade आपको कैसा लगा और overall यह bike आपको कैसा लगा आप जरूर comment section पर share कीजिए share कीजिए इस वीडियो का अपने दोस्तों के साथ आगे हम फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो में किसी नए topic के साथ thank you and always ride safe